नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम piyush rai है और आज हम लोग शुरू करेंगे उस मुद्दे पे बात जो मुद्दा बहुत तेज़ी से दो तीन दिन से वायरल हो रहा है कि IMF का ये कहना है कि Bangladesh से भी नीचे चली जाएगी इंडिया की GDP. Bangladesh set to overtake India in per capita GDP says IMF। ये news आप साइड में देख रहे होंगे और सिर्फ इतना ही वायरल किया जा रहा है जानबूझ के। जाहिर सी बात है, सबको पता होता है कि आ, कितना बोलने पे क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, तो सिर्फ उतना ही बोला जा रहा है। चलो ठीक है। India set to slip below Bangladesh in 2020 per capita GDP says IMF। अब ज़रा आपको रिपब्लिक की फुल news दिखा देता हूँ, क्योंकि अगर आपको एजेंडा चलाना है तो आप पार्शियल छोटा सा टुकड़ा ही वायरल करेंगे और उसी पे सबसे आंसर मांगेंगे और उसी पे क्रिटिसिज्म करेंगे। लेकिन आपके पास अगर फुल डिटेल है तो थोड़ा सा बात अच्छी हो जाएगी। क्या लिखा है यहाँ पे आप पढ़िए। Indian economy to dip 10.3% in 2020, rebound with 8.8% growth in 2021, IMF। ये तो पूरा स्टेटमेंट है, लेकिन हर जगह सिर्फ यही वायरल किया जा रहा है कि इंडिया की इकोनॉमी इतनी गिर जाएगी, कितनी रिबाउंड मारेगी ये कोई नहीं बता रहा। चलो ठीक है, आ, अब ये पूरी news पढ़ लेते हैं। मैंने मार्क भी किया, उस हाईलाइटेड पोर्शन पे ध्यान दीजिएगा। क्या कहा गया है कि प्रोजेक्ट किया कि Indian economy to contract by massive 10.8 this year as a result of the pandemic. अब पेंडेमिक से uh, किस किस देश का लॉस हुआ वो भी आगे मैं बताऊंगा, और क्या ये सिर्फ bharat में असर हुआ है, सोचने वाली बात है। आप हर पहलू पे सोचिए अगर आपको सोचना है तो। However, in a piece of good news, the IMF in its report titled World Economic Outlook also asserted that the Indian economy will bounce back with 8.8% growth in the next year and again become the fastest growing emerging economy in the world, followed by China at 8.2. हमारी ग्रोथ रेट क्या है? अज्यूम्ड 8.8। चाइना की क्या है? 8.2। ठीक है, ये कौन दिखाएगा, किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है? या फिर सिर्फ आधा हिस्सा दिखा के क्रिटिसाइज करना है, ब्लेम करना है, सरकार बदलनी है, आ, चोर बता देना है? कोई नहीं। अगर आप जैसे लोग हैं तो हमारे जैसे लोग भी हैं। खैर, और जनता से मैं चाहता हूं कि अगर कोई भी आप तक ऐसी खबर पहुंचाए तो आप ये वीडियो का लिंक उनके फेस पे एक थप्पड़ की तरह मार सकते हैं। The RBI had earlier this month projected that the GDP contract by 9.5% in the current financial year amid disruption caused by the coronavirus pandemic and it may turn positive in the last quarter. RBI भी कह रही है कि 9.5% से कॉन्ट्रैक्ट करेगा हमारा अगर, तो नेक्स्ट क्वार्टर में पॉजिटिव भी चला जाएगा। और कॉन्ट्रैक्ट क्यों कर रहा है? पेंडेमिक की वजह से। पेंडेमिक सिर्फ इंडिया में है, मोदी लेके आया पेंडेमिक।
वाह रे आपकी बुद्धि। खैर, अब बात करते हैं वर्ल्ड लेवल की। इसी रिपोर्ट में आगे लिखा हुआ है world economy to dip by 4.4 percent. जब पूरी दुनिया की इकोनॉमी 4.4 परसेंट से गिर रही है तो हम दुनिया के हिस्से नहीं हैं, हम लोग चांद से आए हैं। अच्छा ठीक है, 4.4 परसेंट पूरी दुनिया का कितना बड़ा हिस्सा हो सकता है? थोड़ा सेंस लगाइए, कितना बड़ा हिस्सा हो सकता है। एक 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 देश का 4.4 परसेंट अरबों करोड़ों, मतलब कई बिलियन ट्रिलियन डॉलर होता है। पूरी दुनिया का 4.4 परसेंट कितना होगा? तो डिपेंड करता है कि कंट्री टू कंट्री डिफर करेगा। खैर, अब आइए और डाटा पे, उसमें लिखा ही है, IMF also said global economic growth is estimated to dip by 4.4% in 2020 only to rebound with 5.2%. Rebound सिर्फ 5.2% से ही होगा ग्लोबल का growth in 2021. According to IMF growth, uh, IMF report, the advanced economies are expected to decline by 5.8 followed by rebound uh, in growth 3.9 in 2021. The economic growth of the developed countries such as US, Japan and the UK is projected to shrink by 4.3, 5.3 and 9.8 respectively. फिर से पढ़ूं, इंग्लिश आती समझ जाना। The economic growth of developed countries such as US, Japan and UK projected to shrink. Shrink मतलब सिकुड़ जाना, गिर जाना, छोटा हो जाना, लिमिटेड रह जाना, by 4.3, 5.3 and 9.8 respectively. समझ रहे हैं आप? ये डेवलप्ड कंट्री का हाल है और हम डेवलपिंग कंट्री हैं, फिर भी कंपैरेटिवली बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे, ये भी प्रोजेक्शन है। ये कौन बताएगा? All emerging market and developing economy regions are expected to contract this year. Expectation है, ये भी IMF और वर्ल्ड बैंक का ही कहना है कि all emerging market and emerging market तो हम लोग भी हैं, and developing economies region are expected to contract this year, including notably emerging Asia and where large economies such as India and Indonesia continue to uh, try to bring the pandemic under control, the IMF said in its report which was released ahead of the annual meeting of IMF वगैरह वगैरह। खैर, मुझे लगता है इतना डिटेल्ड इंग्लिश और हिंदी में एक जवाब काउंटर सबको मिल चुका होगा कि असलियत क्या है। अगर सिर्फ आधा हिस्सा आप बताएंगे, Bangladesh से कंपैरिजन करेंगे इंडिया का, लेकिन इंडिया की growth rate, expected growth rate नहीं बताएंगे, रिबाउंड रेट नहीं बताएंगे, वर्ल्ड में क्या रिसेशन चल रहा नहीं बताएंगे, पैंडेमिक की वजह से हो रहा है ये नहीं बताएंगे, आप पूरी दुनिया का कंपैरिजन या जो कंपैरेटिव ग्रोथ रेट है डेवलप्ड इकोनॉमीज़ का, यूएस, यूके, जापान, इनका आप नहीं बताएंगे, तो फिर तो आप एजेंडा चला रहे हैं। खैर, जनता से मैं ये कहना चाहूँगा कि आ, कुछ लोग कह रहे थे कि नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है ना वीडियोस का ना ना, ना लाइव का, तो आप लोगों को टेलीग्राम के लिंक मैंने पिछली वीडियो में दे दी थी, इस वीडियो में दे दूंगा। हर वीडियो में टेलीग्राम की लिंक मिलेगी, आप वहाँ पे जुड़े रहेंगे तो कभी भी आपको नोटिफिकेशन यूट्यूब से आए ना आए मैं लिंक भेज दिया करूँगा, आप देख सकते हैं। दूसरी चीज़, अगर आपको किसी भी वीडियो में ये लगा करे कि आपको किसी तो आप सेटिस्फाई हुए हैं, आपको कोई जवाब मिला है, आप कुछ भी अच्छा लगा करे, आप शेयर किया करिए। और तीसरी चीज़, अगर आप नए हैं या फिर पुराने भी हैं, आप बिना सब्सक्राइब किए आपको वीडियो मिल जाया करती है, होता है बहुत लोगों को कि सब्सक्राइब करने की क्या जरूरत है, वीडियो तो अपने आप पॉपअप हो जा रही है, मैं देख ले रहा हूँ, तो सब्सक्राइब कर लिया करिए। मुझे एनालिटिक्स में दिखाता है कि 85% लोग ऐसे हैं जो बिना सब्सक्राइब किए देख रहे हैं मेरी व्यूअरशिप में, तो प्लीज़ कर दीजिए सब्सक्राइब। और बाकी किसी तरीके का कंट्रीब्यूशन सपोर्ट अगर आपकी इच्छा हो करने की तो नीचे तरीके बताए हुए हैं। अभी के लिए इतना ही, जो एपिसोड चल रहे थे उसके ऊपर फिर आएंगे दूसरी चीज़ों के साथ और उस पर बात करेंगे। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।